दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे मैंने आज पूरे दिन ट्रेडिंग करी और ट्रेडिंग के अंदर छह बार गलत होने के बावजूद भी मैं मार्केट से पैसा बनाने में कामयाब हो पाया। सारे ट्रेड एक ही दिन में लिए गए, इंट्राडे के सारे ट्रेड थे, छोटा मोटा अमाउंट नहीं था, दस लाख का अमाउंट लगा करके ये काम किया गया। तो आप अगर सक्सेसफुल ट्रेडर बनना चाहते हैं, रियलिटी में आप सीखना चाहते हैं कि यार मार्केट से कैसे बनाते हैं, बड़े ट्रेडर कैसे वर्क करते हैं। मैं अपने आप को बड़ा ट्रेडर नहीं मानता, मैं भी एक स्टूडेंट हूं, मैं भी सीखने की कोशिश कर रहा हूं। मैं वो वाला ट्रेडर बिल्कुल नहीं हूं जो एक लाख डेढ़ लाख रुपए दिन का कमाते हैं, तो वो वाला काम तो हम बिल्कुल नहीं कर रहे हैं इस टाइम, होप सो कर पाए इन फ्यूचर। लेकिन जितना भी मैं जानता हूं वो मैं आपको डिलीवर करना चाहता हूं, वो मैं आपको सिखाना चाहता हूं जितना एटलीस्ट मुझे पता है। तो अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप एक अच्छी नॉलेज गेन करके घर जाएंगे, सीखेंगे, समझेंगे, ट्रेडिंग की साइकोलॉजी को समझने की कोशिश करेंगे और ये चीज़ जब दिमाग में घुसती है तो ऑटोमेटिक आपकी ट्रेडिंग के अंदर एक सुधार आता है। तो ये दोस्तों मैं सिखाने वाला हूं, ज़्यादा समय आपका बर्बाद ना करते हुए कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और इसको समझते हैं कि क्या करा आज पूरे दिन, और इसको सीखना समझना आपके लिए बड़ा ज़रूरी रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है Anmol Mittal. थोड़ा सा दोस्तों गला खराब हो गया सर्दी की वजह से, क्योंकि दिल्ली के अंदर जब गर्मी पड़ती है तो रचके पड़ती है और जब सर्दी पड़ती है तब भी रचके पड़ती है। सबसे पहले मैं अपना अकाउंट दिखा देता हूँ। बेसिकली देखिए इस अकाउंट के अंदर अभी आपको एक फंड दिखाई दे रहा है जो है फिफ्टी टू थाउजेंड का, लेकिन इसके अंदर फिफ्टी टू थाउजेंड नहीं है, इसमें ऑलमोस्ट है। ओपनिंग बैलेंस आप यहाँ देखेंगे लगभग ग्यारह लाख के आसपास है, जिसमें मैंने मार्जिन यूज कर लिया है, यानी जो मैंने ऑप्शन सेल करा है जिसका प्रीमियम कमाने के लिए मैंने रखा हुआ है उसको मैंने काटा नहीं है, वो एक्सरसाइज में चला गया है। अब कल मेरे पास ये सारा फंड आ जाएगा, राइट। तो ये क्लियर है आपको। तो लगभग ग्यारह लाख के आसपास इस अकाउंट के अंदर फंड है। अब यहां पर आप देखिए कि कितने ट्रेड्स मैंने आज के दिन गलत करे। हम ऑर्डर्स बुक में जाते हैं और सुबह से बात करते हैं, ठीक है। फिर मैं चार्ट्स वाइज आपको दिखाऊंगा कि कहां का एंट्री ली गई, कहां का एग्जिट करा गया और किस किस तरीके से एग्जिट किया गया, वो मैं आप, आपको सिखाऊंगा ताकि आप ओटीएम ऑप्शन सेलिंग करके मार्केट का बेनिफिट उठा सके। अब जैसे कि आप देखिए नौ बज के इक्कीस मिनट पे मैंने एक सेलिंग करी। आज के दिन दोस्तों जो एक्सपायरी थी वो थी फिन निफ्टी की। देखिए नौ तारीख लिखी हुई है और इसकी मैंने कॉल शॉर्ट करी इक्कीस हजार पांच सौ की, ठीक है। चल कितने गिरी थी, आठ रुपये पच्चीस पैसे। हालांकि ये जो आठ रुपये पच्चीस पैसे वाली जो कॉल थी ना, ये तीन रुपए के आसपास आ गई थी, पांच रुपए इसने टाइम डीके अपना कर दिया था। तो मैंने अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके आठ रुपए पे ले आया था। मैंने आठ रुपए पच्चीस पैसे पे बेचा और मैं अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके आठ रुपए पे ले आया और वो स्टॉप लॉस मेरा क्या हो गया, ट्रिगर हो गया। चलिए यहां पर मेरा ट्रिगर हो गया, तो यहां पर मेरे को सिर्फ हंड्रेड रुपीज के आसपास प्रॉफिट आ रहा था। हालांकि मुझे तीन साढ़े तीन हजार रुपए आने थे, लेकिन वो स्टॉप लॉस लग गया, तो वो हंड्रेड रुपीज रह गया। देन उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, मुझे फिर वापस लगा मार्केट में कि मार्केट शायद यहां से वापस नीचे जा सकता है, तो मैंने लगभग 10:25 के आसपास वापस सेल करा सेम कॉन्ट्रैक्ट को, नहीं माफी चाहूंगा सेम कॉन्ट्रैक्ट को नहीं करा, मार्केट बहुत ज्यादा वॉलेटाइल्ड हो गई थी, काफी ऊपर चली गई थी, तो मैंने एक कॉन्ट्रैक्ट दूर यानी 21,550 की जो कॉल है उसको अगेन शॉर्ट करा, 10 लॉट शॉर्ट करे, एक लॉट के लिए 1 लाख से थोड़ा ज्यादा पैसा चाहिए होता है, आप सभी को पता है, और नेकेड मैंने शॉर्ट करे हुए, इसमें कोई हैजिंग वगैरह भी नहीं करी हुई, आप सब समझ सकते हैं कि कितना पैसा लगा होगा। ये देख रहे हैं 400 क्वांटिटी, 40 का लॉट है, मल्टीप्लाई बाई 10 करेंगे तो 400। तो यहां पर देखिए मैंने 6.7 का फिर एक और शॉर्ट करा, ये भाई साहब भी थोड़ा नीचे चले गए। जब ये नीचे चले गए थोड़ा सा, तो मैं अपना जो स्टॉप लॉस था उसको कॉस्टिंग पे ले आया, और जब मैं अपना स्टॉप लॉस कॉस्टिंग पे ले आया तो ये स्टॉप लॉस भी ट्रिगर हो गया। अभी भी मैं हंड्रेड रुपीज के उस पर बैठा हुआ हूं, प्रॉफिट पे बैठा हुआ हूं। चलिए दो हो गए। फिर मैंने एक दोस्तों तीसरा ट्रेड लिया, ये था ट्रेड नंबर 1, ये है 2। अब ये मैंने तीसरा ट्रेड डाला सेलिंग का। अब ये जो ये वाला जो ट्रेड है ये भी 21,550 की कॉल मैंने शॉर्ट करी, ठीक है। प्रीमियम कितना चल रहा था, पांच रुपये पच्चीस पैसे पर, लेकिन इसको ट्रेल करने का समय नहीं मिला क्योंकि ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके मेरा स्टॉप लॉस ट्रिगर कर गया सिक्स रुपीज का। अब यहां पर मैं थोड़ा सा लॉस में आ गया, लगभग 200-300 रुपए के आसपास मैं लॉस में बैठा हूं, बहुत ज्यादा लॉस में नहीं हूं, अभी भी मैं यहां पर लॉस में बैठा हूं, ठीक है। अब ये काम हो गया। अब उसके बाद दोस्तों मैंने यहां पर लिया फोर्थ ट्रेड, फिर मैंने चौथा ट्रेड यहां पर डाला, वापिस मुझ आ, मैंने पांच रुपये पचपन पैसे पर वापस मैंने इसको शॉर्ट करा और ये थोड़ा सा नीचे गया, फिर मैंने अपना स्टॉप लॉस अपनी कॉस्टिंग पे ले आया, फिर ये वापस ट्रिगर हो गया। तो लगातार देखिए मेरे 3-4 ट्रेड लगातार गलत हो रहे हैं, लेकिन मैं बहुत ज्यादा लॉस में अभी भी नहीं हूं, अभी मैं 200, 300, 400 रुपए लॉस में हूं। तो बात समझ रहे हैं कि मैंने अपना लॉस किस तरीके से मैनेज करा हुआ है। अब चलिए अब ऊपर का और ट्रेड देखते हैं, ठीक है। अब यहां तक बात हो गई। अब क्या हुआ कि मार्केट लगभग 1 बज गए थे मार्केट में, ठीक है, आज ही के दिन एक्सपायरी है। यहां पर देखिए, फिर मैंने पांचवा ट्रेड यहां पर डाला है, ये फिफ्थ ट्रेड है। अब यहां पर क्या करा मैंने, अपनी स्ट्राइक प्राइस को थोड़ा सा पास में ले आया, 21,500 पे ले आया। अब आप कहेंगे जी ऐसा क्यों करा आपने? ऐसा दोस्तों इसलिए करा क्योंकि जो 21,550 का जो प्रीमियम था वो सिर्फ 3 या 4 रुपए रह गया था। तो तीन या तीन रुपए के प्रीमियम में तो मैं क्या स्टॉप लॉस लगाऊंगा, क्या मैं उसको पाने के लिए करूंगा, तो इस वजह से मुझे थोड़ा प्रीमियम तो चाहिए। तो फिर मैंने अपना स्ट्राइक प्राइस थोड़ा सा पास में ले आया। अब मैंने क्या करा, नौ रुपये अस्सी पैसे की वापस शॉर्ट करी। जब नौ रुपये अस्सी पैसे की वापस शॉर्ट करी इसका स्टॉप लॉस ट्रिगर कर गया बारह रुपए पे, ठीक है। अब मुझे दो हजार रुपए के आसपास का लॉस हो रहा है करंटली। इस कंडीशन में मुझे दो हजार बाईस सौ के आसपास का लॉस हो रहा था। देन मैंने क्या करा कि एक ट्रेड की और आ, कोशिश करी। अच्छा माफी चाहूंगा, यहां पर 2000 का लॉस नहीं था, यह तकरीबन हजार रुपए के आसपास का लॉस था। फिर मेरे को लगा कि मार्केट फिर यहां से शायद प्रीमियम डाउन जा सकता है, तो मैं मैंने क्या करा कि बारह बज के इक्यावन मिनट पर वापस सेम कॉन्ट्रैक्ट ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे पे शॉर्ट करा और इसका स्टॉप लॉस भी ट्रिगर हो गया। अब मुझे दो हजार बाईस सौ के आसपास का लॉस हो चुका है इस कंडीशन पे। ये छह ट्रेड मेरे लगातार गलत जाने के बावजूद भी मैं मार्केट के अंदर सिर्फ बाईस सौ रुपए के लॉस में बैठा हुआ हूं और दस लाख की कैपिटल कर रखी है मैंने, इसके अंदर डाली हुई है। तो बात समझ रहे हैं कि दस लाख की कैपिटल में बाईस सौ रुपए का लॉस क्या होता है? कुछ भी नहीं होता। अगर मैं बाईस सौ बाईस सौ का लॉस पूरे महीने भी करता हूं, पूरे महीने यानी लगातार लॉस करता हूं एक महीना तक, तब भी मेरा कितना कैपिटल चले जाएगा? चालीस हजार, पचास हजार, पांच ही परसेंट तो हुआ, लेकिन फिर भी मैं शांति से तो बैठा हूं। लोग दस लाख को जीरो कर देते हैं। अब यहां पर देखिए जो लास्ट वाला ट्रेड है वो ट्रेड क्या है, वो ट्रेड लिया गया दोस्तों लगभग डेढ़ बजे के आसपास। अब मुझे लगा कि अब मार्केट यहां से वापिस, मुझे लग रहा है कि मार्केट यहां से नीचे जाएगी। सेम कॉन्ट्रैक्ट इक्कीस हजार पांच सौ की जो कॉल है वो दस रुपए के आसपास चल रही थी। मैंने दस रुपए की ये शॉर्ट करी, इसका स्टॉप लॉस मैंने लगा दिया था लगभग ये चौदह रुपए के आसपास, देख रहे हैं तेरह रुपए अस्सी पैसे, चौदह, चार रुपए ऊपर। और इसको लगा करके जो छोड़ा है मैंने, इसका स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ ही नहीं, और जब ये ट्रिगर हुआ ही नहीं तो यानी मुझे इसका पूरा चार हजार रुपये मिल गया। यानी जितना यहां पर मैंने बाईस सौ रुपए का लॉस करा था, यहां इस चार हजार ने इसको कवर अप कर दिया। तो ये दोस्तों था आज का जो मैंने पूरा ऑर्डर्स लिया। मैं पोजीशंस दिखा रहा हूं अपनी। ये दोस्तों मेरी पोजीशंस देखिए, इन दो कॉन्ट्रैक्ट्स पे ही पूरे दिन काम होता गया, तो इसमें लॉसेस प्रॉफिट लॉसेस प्रॉफिट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, और इसको मैंने छोड़ दिया। अब ये कल ऑटोमेटिक सेटल्ड होकर के अमाउंट मेरा आ जाएगा, राइट। तो छह बार गलत होने के बावजूद भी मैं मार्केट में प्रॉफिटेबल हूं। इसको दोस्तों कहते हैं risk and reward ratio, यानी खो छोटा छोटा, लेकिन जब आप ग्रैब कर रहे हो मार्केट के अंदर पैसा तो रच के ग्रैब करो ताकि छोटे छोटे जो स्टॉप लॉसेज है इसकी रेलेवेंस खत्म हो जाए। दूसरी इस चीज के अंदर एक इंपॉर्टेंस क्या रही, जरा मैं इस कॉन्ट्रैक्ट को ओपन करके दिखाता हूं। आज जो मैंने इसके ऊपर वर्क करा है तो इसका एक बार चार्ट ओपन करते हैं। ये है दोस्तों आज के दिन का रुझान, ये है पूरा ये कॉन्ट्रैक्ट। ये मैंने 15 मिनट का टाइम फ्रेम पे लगाया हुआ है। मैं इस बार इसको 5 मिनट का टाइम फ्रेम करता हूं ताकि मैं आपको आ, बहुत ही अच्छे से समझा सकूं कि आज पूरे दिन करा क्या। तो यहां देखिए मॉर्निंग में जो मैंने फर्स्ट ट्रेड लिया था ना, वो इस इधर लिया था।
इधर आठ रुपए के आसपास, और ये वापस ये तीन रुपए के आसपास आ गया था, लेकिन वह सडनली एक शार्प मूव आया जो मेरा कॉस्ट टू कॉस्ट पर वो मेरा ले गया। तो इस स्ट्रेटजी में जो मैं इंप्लीमेंट कर रहा हूं ऑप्शन सेलिंग के लिए, मैं बेसिकली कर क्या रहा हूं कि अगर मुझे कहीं वीकनेस दिखाई देती है, जैसे कि मुझे लगा कि यहां से शायद वीकनेस आ सकती है, तो मैंने इस प्रीमियम को शॉर्ट करा और ये ऊपर मैंने जहां मुझे लगा कि स्टॉप लॉस रेलेवेंस रहेगा वहां मैंने स्टॉप लॉस लगा करके छोड़ा। लेकिन जब वो ट्रेड मेरे फेवर में गया ना, जब वो तीन या चार रुपए पे गया ट्रेड, तो मैंने अपने स्टॉप लॉस को कॉस्टिंग पे ले आया, क्योंकि अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता है, ट्रेड के अगेंस्ट जाता है, तो मैं कॉस्ट टू कॉस्ट पर बाहर हो जाऊं। तो मेरे ज्यादातर जो स्टॉप लॉसेज है वो कॉस्ट टू कॉस्ट पर निकल गए, क्योंकि मैंने उसको ट्रेल कर दिया। मैं बहुत ज्यादा ट्रेल नहीं करूंगा, मैं एक रेलिवेंट एरिया पे ट्रेल करूंगा जहां मुझे लगेगा कि यहां से मार्केट को ऊपर जाने में तकलीफ होती है और मेरा रिस्क भी कम हो जाए। बेमतलब ट्रेल मत करिए। उसके बाद देखिए ये तीन रुपए वाली जो चीज जो तीन रुपए पे ट्रेड कर रही थी, सडनली मार्केट के अंदर स्पाइक आया और इसने 28-30 रुपए के आसपास ये हाई मार के गई। आप ये सोच के चलिए कि अगर ये आठ रुपए वाली चीज मैं होल्ड करके रखता, हालांकि जीरो हो गई, हालांकि ये जीरो हो गई, मुझे बेनिफिट मिलना था, लेकिन अगर ये जीरो नहीं होती, अगर ये ऊपर जाती रहती तो मेरा लॉस दो गुना, तीन गुना, चार गुना कितना भी हो सकता था। तो ये दोस्तों होती है power of stop losses. Stop losses लेना, रिस्क को मैनेज करना ट्रेड में बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए जब ये ऊपर चला गया, एक स्पाइक इसने जो देना था दे दिया। उस स्पाइक के बाद यहां मुझे कहीं लगा कि मुझे यहां शॉर्ट करना चाहिए इस लेवल पर, वापिस से ऊपर चला गया। फिर मुझे लगा कि यहां कहीं शॉर्ट करना चाहिए, वापिस से ऊपर चला गया। फिर मुझे लगा यहां कहीं यहाँ कहीं करना चाहिए, यहाँ कहीं बेचना चाहिए, फिर वापिस से देखिए ऊपर चला गया। फिर मुझे लगा यहाँ कहीं बेचना चाहिए, फिर ये वापस कहीं ऊपर चला गया। तो एक कॉन्टिन्यूसली स्पाइक करता रहा करता रहा। हालांकि ये काफी रेयर होता है, ये इतना ईजी होता नहीं है। फिर लास्ट में जो दोस्तों ये वाला ट्रेड था जो मैंने आपको दिखाया दिखाया था कि दस रुपए के आसपास मैंने यहाँ कहीं जो शॉर्ट करा था, ये ऊपर कहीं स्पाइक देके ही नहीं गया और सडनली इसने पूरा दस रुपए दस रुपए का जो प्रीमियम था, चालीस का लॉट साइज है, यानी चार हजार पे दस लॉट मैंने शॉर्ट करे हुए थे, वो पूरा प्रॉफिट दे गया। ये होता है दोस्तों ट्रेडिंग, इसको कहते हैं ट्रेडिंग करना। आप मार्केट में छोटे छोटे स्टॉप लॉस देते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दो सौ रुपए जा रहे हैं, तीन सौ जा रहे हैं, चार सौ जा रहे हैं। लेकिन ऑप्शन सेलिंग के अंदर बेनिफिट ये है कि जब आप थोड़े ओटीएम पर वर्क कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है कि ये आज के दिन जीरो होना है, तो जो दस रुपए वाली चीज है ना, अगर market at in the money नहीं आता तो ये जीरो होगा ही होगा। तो इसका दोस्तों बेनिफिट आपको हमेशा मिलता है कि आपको पता है कि ये चीज जीरो होने वाली है, आप सिर्फ एक वीकनेस ढूंढ रहे हो कि कहां वीकनेस मिल रही है, कहां मुझे एक रेलेवेंस स्टॉप लॉस मिल रहा है और कहां ट्रेड लेकर हम एंटर कर सकते हैं। अगर इतना करना दोस्तों आप सीख जाते हैं तो आपका काम हो जाता है। काफी लोग कहेंगे क्या ये आदमी पागल है, दस लाख रुपए लगा करके अठारह सौ रुपए कमाकर खुश हो रहा है। आप ये सोच के चलिए, मान लेते हैं कि मैं 10 लाख रुपए लगा करके 1800 रुपए कमा रहा हूँ, ठीक है। 1800 छोड़ो, ब्रोकरेजेस वगैरह निकाल लो, इसमें बहुत सारे ट्रेड हो गए। मान लेते हैं कि मुझे 1500 रुपए मिले आज के दिन, ठीक है। मैं मान लेता हूँ ये 1500 रुपये मिले, मेरे पास है 20 ट्रेडिंग सेशन मार्केट में, ठीक है। मार्केट 20 दिन ओपन होगा, कितने हो गए दोस्तों, लगभग हो गए 30,000, ठीक है। ये 1500 रुपये मैंने सारे लॉसेस वगैरह सब करके कमाए, 6 स्टॉप लॉसेस लिए, हालांकि कुछ कॉस्ट टू कॉस्ट निकले, लेकिन 2-3 लॉस में भी थे, लेकिन तब भी मैंने 1500 कमाए। मैं मार्केट से निकाल पाया 30,000। अब एक काम करते हैं, इस 30,000 को भी छोड़ो, मान लेते कि बीस ही हजार मार्केट में आते, कुछ स्टॉप लॉसेस भी कट गए, 20,000 आते, तो 10 लाख की कैपिटल से आपने कितना पैसा कमाया? 10 लाख की कैपिटल से आपने 2% निकाला महीने का। क्या ये कम होता है? नहीं, ये 24% होता है एक साल का। दूसरा, हम मैं इसमें क्या कर सकता था, इस 10 लाख की कैपिटल को मैं लिक्विड 20 में डाल सकता था, जिसमें मुझे प्लस सिक्स परसेंट और मिलता, प्लस सिक्स परसेंट और मिलता, यानी twenty four percent plus six percent thirty percent मेरा हो सकता था। तो बात समझ रहे हैं कि मैं 30% तक कैपिटल कर रहा हूं, और ये सिर्फ एक जो कंडीशन आप देख रहे हैं रेयर कंडीशन है, जहां सिर्फ 1500 कमा पाया। जहां पर देखिए मैं कमाने निकला था 4-5 हजार, यानी आधा परसेंट कमाने निकला था, लेकिन ये मुझे सिर्फ इसलिए आया क्योंकि बहुत बार स्टॉप लॉस ट्रिगर हुए, मार्केट पैनिक में आया कई बार, इस वजह से हुआ। लेकिन ज्यादातर ओटीएम में ऐसा नहीं होता, कई बार एक बार स्टॉप लॉस ट्रिगर करके वापस आपके फेवर में चले जाता है, तो आप 3-4 हजार रुपये कमा लेते हो। दैट्स वाई रीजन कि ये अमाउंट और बड़ा हो सकता है। ये एक मैंने ऐसी कंडीशन पे आपको बताया कि अगर खराब से खराब कंडीशन है लेकिन आप कंसिस्टेंट वर्क कर रहे हो, अच्छे से काम कर रहे हो, तो आप मार्केट से इस तरीके से रिटर्न निकाल सकते हो। मैं 6-7 ट्रेड इस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट पे सिर्फ इसलिए ले पाया क्योंकि मुझे ये कन्विक्शन थी कि ये कॉन्ट्रैक्ट आज के दिन जीरो होने वाला है। जब आपको पता है ना एक चीज आज के दिन यहां तक जाने वाली है, इस लेवल तक जाने वाली है, तो उसमें मैं 3 4 5 रिस्क ले सकता हूं। तो ये होती दोस्तों power of OTM contract trade. काफी लोग कहते हैं ना कि वीडियो बनाने के लिए काम करते हैं, अपना पैसा लगाते नहीं। छोटा मोटा दोस्तों पैसा नहीं लगाया हुआ, बड़ा पैसा लगाया हुआ है। और सिर्फ ये अकाउंट, ये सिंगल अकाउंट मैनेज नहीं कर रहा, मैं 2-3 अकाउंट और मैनेज कर रहा हूँ। तो आप सोच के चलिए कि मेरी मेंटलिटी आज पूरे दिन तक कहाँ कहाँ और कैसे कैसे जा रही होगी। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको काफी कुछ समझ में आया होगा कि ट्रेडिंग कैसे की जाती है, स्टॉप लॉसेस की क्या इंपॉर्टेंस है। अगर आप स्टॉप लॉसेस नहीं लोगे, सबसे पहले अपना पैसा बचाना है। अपना पैसा बच गया तो कमाना आसान हो जाएगा, लेकिन अपना पैसा भी नहीं बचा पा रहे तो कमाने की तो भूल ही जाइए। दोस्तों ओटीएम ट्रेडिंग में काफी टाइम से करते हुए आ रहा हूं, तो जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई है डिटेल्ड में, ये सारी एक्सपीरियंस से आई है। बेमतलब कोई किताबें पढ़ के या कुछ भी ऐसे देख करके नहीं बता रहे, ये प्रैक्टिस करके अपना दिमाग खपा के, पैसा खपा के भी, कमा के भी, सारी चीज़ें दोस्तों करके आइए। तो इन चीज़ों को सीखना समझना बड़ा ज़रूरी है। बाकी ओटीएम के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, ओटीएम ट्रेडिंग पे कुछ इसी तरीके की वीडियो थी, मैं आई बटन पे दे रहा हूँ, आप जाकर के उस स्ट्रेटेजी को देख सकते हैं। उसके अंदर मार्जिन कैसे रिड्यूस करेंगे उसके बारे में भी बताया, तो वो आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों यही था आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कमाल के कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।